Hello friends, welcome to my channel Newidealkitchen. मैं आपका सुबह सुबह स्वागत करती हूँ अपने किचन में। मैं नहा धो के सुबह सुबह तैयार हो गई हूँ और मैं चली हूँ बच्चों का ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। सुबह सुबह इतनी जल्दी होती कि क्या बनाए क्या बनाए उसमें पता ही नहीं चलता है। कल मैंने फ्रिज साफ किया था तो इसमें से कुछ थोड़ी थोड़ी सब्जियां बची हुई निकली थी। एक बैंगन, एक गोभी, एक मूली, दो आलू और एक एप्पल भी बची हुई थी। मैंने इन सभी सब्जियों को काट छाट के जो है तैयार कर लिया कि मैं आज इन्हीं सब्जियों को जो है मिक्स करके बनाऊंगी तो ये बच्चे भी खुश होकर खा लेंगे। क्योंकि कई बार ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है कि सब्जी बनाने का मन नहीं करता कि क्या बनाए क्या बनाए, तो थोड़ी-थोड़ी सब्जियां उसमें से बच जाती है। उन्हीं सारी सब्जियों को इकट्ठा करके मैंने एक मिक्स सब्जी बना के तैयार की है जो बहुत ही ज्यादा हेल्दी और टेस्टी बन के तैयार हो गई। सारी सब्जियों को मैंने काट लिया है पीसेस में। मूली को, बैंगन को, गोभी को। गोभी को काटने में थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि उसको चेक करना पड़ता है कि कीड़े वगैरह ना हो। साथ में मैंने दो प्याज भी छील के तैयार कर ली है, हरी मिर्चें भी, और सब्जी को अब मैंने अच्छे से दो से तीन पानी में धो के तैयार कर लिया है। सबसे पहले मिर्चे को और प्याज को जो है धो के अलग रख दिया है। सब्जी को भी हमने दो से तीन पानी में धो के अलग से एक बाउल में निकाल लिया है। सुबह सुबह की रूटीन में इतनी बिजी वो होता है कि पूछो मत, इतनी जल्दी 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 काम करना पड़ता है। आप लोग मुझे भी कमेंट करके बताइए कि आप लोग भी स्पीड से काम करते हैं। मैं तो करती हूँ। प्याज को मैंने दिए जो है छोटे छोटे पीसों पीसेस में काट लिया है, मिर्चों को कुछ लंबा काट लिया, कुछ दो मैंने कश्मीरी मिर्च निकाल ली है जो मैंने ऑनलाइन मंगाई थी। मैंने गैस को कर दिया ऑन, गैस पे रखी कढ़ाई, कढ़ाई में डाला मैंने ऑयल, ऑयल में डाला जीरा, हींग, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, दो पीस मैं डाल ही देती हूँ क्योंकि उससे जो है सब्जी का कलर और टेस्ट अच्छा आता है। ये देखिए इसमें थोड़ा सा कट लगा देते हैं क्योंकि ये चटकती है। थोड़ा सा डाल दिया हमने अदरक लहसुन का पेस्ट। मसालों में अच्छी खुशबू आ रही है। हस्बैंड भी थे जो है नहा धो के तैयार हो गए हैं और पूजा कर रहे हैं। अब डाल दी इसमें मैंने प्याज और हरी मिर्च। सुबह तो बस टू इन वन काम करना पड़ता है, साथ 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 एक एक साथ जो दो दो काम करने पड़ते हैं। अब मैंने प्याज और टमाटर, इनको प्याज को तो मैंने काट कर डाला है, लेकिन टमाटर को मैंने कई सारे टमाटर जो है इकट्ठे एक जो है डिब्बे में भर के मैं पीस के फ्रिज में रख देती हूँ स्टोर करके, ताकि सुबह सुबह की भाग दौड़ में मेरे को जल्दी से खाना बनाने में मदद मिल सके। एक चम्मच डाला मैंने हल्दी पाउडर, एक चम्मच डाली लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया हमने नमक। सारी चीजों को डाल के अब हम इनको मिक्स कर देंगे टमाटर के अंदर, क्योंकि टमाटर डाले हैं तो टमाटर के साथ साथ जो है नमक तो जाता ही है, जिससे टमाटर अच्छी तरह से पक जाए। और फिर मैंने डाल दी अपनी कटी हुई सब्जियां और सब चीजों को कर दिया मसाले में मिक्स। ये देखिए मसालों को सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है मसालों को अच्छी तरह से पकाना। जितने अच्छे मसाले पकेंगे सब्ज़ी भी उतनी अच्छी बनके तैयार होगी। अब मैंने सब्ज़ी का जो कढ़ाई है उसको रख दिया दूसरे चूल्हे पे और इस पे रख दिया मैंने तवा। तवे में साथ साथ मैं रोटियाँ बना के, जब तक हमारी सब्ज़ी बनेगी तब तक मैं रोटियाँ भी बना के तैयार कर लूँगी। क्योंकि सुबह सुबह का टाइम है, बच्चों के लंच बॉक्स, हस्बैंड का लंच बॉक्स, सब चीज़ों की तैयारी करनी पड़ती है। रोटियाँ बन के हमारी हो गई है तैयार। अब फिर से मैंने कढ़ाई को इस वाले चूल्हे पे रख दिया है और सब्ज़ी हमारी बस पकने ही वाली है। ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए, क्योंकि नहीं चलाएँगे तो सब्ज़ी जो है तली में लग जाएगी। अब इस पर से डाल दिया हरा धनिया और हमारी हेल्दी एंड टेस्टी सब्ज़ी बनके हो गई है तैयार। आपको मेरी ये सुबह का रूटीन कहिए या वीडियो कहिए कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो नीचे एक लाइक का बटन है वो ज़रूर दबा दिए और अगर आपको मेरी ऐसी ही वीडियो पसंद है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आगे से मैं ऐसी वीडियो बनाएँगी और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और नीचे एक बेल आइकन है उसको भी दबाइए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.